अस्सलाम गाइस, आज हम करने वाले हैं Infinix Note 11 का रिव्यू। आपके साथ स्पेक्स नहीं शेयर करने वाला, बल्कि ए टू जी डिटेल के साथ अपना रियल टाइम एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूँ। जितना टाइम मैंने Infinix Note 11 को यूज़ किया वो सारा कुछ आपके साथ शेयर करने वाला हूँ और आपको ये भी बताऊंगा कि आपको ये डिवाइस परचेज करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। सब कुछ आज की वीडियो में क्लियर हो जाएगा। डिवाइस की इन हैंड फील और ओवरव्यू की बात कर लिए तो इस डिवाइस में आपको सिर्फ मैं ये नहीं बताने वाला कि बैक साइड प्लास्टिक ही है, फ्रेम प्लास्टिक है, फ्लैट है चीज़ें, बल्कि मैं आपको आपके काम की चीज़ें बताने वाला हूँ। लाइक इस डिवाइस में आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिल जाते हैं। एक स्पीकर नीचे की साइड पर है और एक स्पीकर ऊपर की साइड पर है। यहाँ आपका ईयरफोन होता है, वहां पर एक स्पीकर लगाया गया है, तो मतलब इस डिवाइस में डुअल स्टीरियो स्पीकर है। कॉल क्वालिटी की बात कर लिए तो अच्छी है, मुझे कोई इशू देखने को नहीं मिला। लेकिन हाँ, इस डिवाइस में नॉइस कैंसिलेशन माइक अवेलेबल नहीं है, सिंगल माइक अवेलेबल है, लेकिन उसकी क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी देखने को मिली है। फर्स्ट इंप्रेशन की बात करें, जब आप फर्स्ट टाइम इस डिवाइस को पकड़ेंगे तो इन हैंड फील काफ़ी अच्छी मुझे देखने को मिली है। कंपैक्ट साइज है, लाइक वो सात सात इंच वाली बड़ी डिस्प्ले नहीं है, सिक्स पॉइंट सेवन इंच का डिस्प्ले है। एक अच्छी इन हैंड फील भी मुझे इस डिवाइस की देखने को मिली है। डिवाइस के सॉफ्टवेयर डिपार्टमेंट की बात कर लिए तो डिवाइस आती है एंड्रॉइड 11 के साथ और XOS 8.0 के साथ। यहाँ पर यूजर एक्सपीरियंस की बात कर लिए तो जितनी टाइम मैंने इस डिवाइस को यूज़ किया है कोई लैग वगैरह मुझे देखने को नहीं मिला, कोई बग्स वगैरह मुझे ऐसे कोई देखने को नहीं मिले जिनको मैंशन किया जाए। अच्छा एक्सपीरियंस निकल के आ रहा था। लेकिन हाँ, इस डिवाइस में भी आपको एड्स वगैरह देखने को मिलने वाली हैं, आप उनको रिमूव कर सकते हैं ईजिली। यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियोस अवेलेबल हैं, कोई भी एक वीडियो देखें और इजीली आप यहाँ पर एड्स वगैरह को स्टॉप कर सकते हैं और मजीद आपका अच्छा एक्सपीरियंस हो जाएगा। डिवाइस के डिस्प्ले की बात कर लिए तो यहाँ पर आपको एक विविड एमोलेड पैनल देखने को मिलता है, ten eighty P six fifty nits की ब्राइटनेस है और यहाँ पर एक वाटर ड्रॉप नॉच है। लेकिन एक्चुअल में बात करते हैं कि इस डिवाइस का डिस्प्ले किस तरह का है, कलर कैसे निकल के आते हैं, ब्राइटनेस कैसी है, विजिबिलिटी कैसी है, सब कुछ आपको बताता हूँ, तसल्ली रखें। यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल बात कर लिए डिवाइस के कलर की तो कलर काफ़ी अच्छे निकल के आए हैं। यहाँ पर इस डिवाइस पर मैंने काफ़ी टाइम मीडिया कंज्यूम किया है, मुझे कलर के मामले में और शार्पनेस के मामले में एज सच कोई इशू देखने को नहीं मिला। आउटडोर विजिबिलिटी की बात कर लिए तो काफ़ी अच्छी है, इसको मैंने डायरेक्ट हार्श लाइट के नीचे भी यूज़ किया है। ब्राइटनेस के मामले में मुझे कोई ऐसा इशू देखने को नहीं मिला। इंडोर आउटडोर ब्राइटनेस और यहाँ पर शार्पनेस के मामले में डिवाइस बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म कर रही थी और साथ में एक एमोलेड पैनल है तो और अच्छे कलर निकल के आ रहे थे। लेकिन हाँ, इस डिवाइस में मुझे जो एक चीज़ की कमी देखने को मिली है वो इसकी वाइड वन एल वन की सपोर्ट इस डिवाइस में आपको देखने को नहीं मिलती। इस डिवाइस में आपको वाइड वन एल थ्री की सपोर्ट देखने को मिलती है, यानी आप ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर एच डी में मीडिया कंज्यूम नहीं कर सकते। अब I don't know कि यहाँ पर वाइड वन एल वन की सपोर्ट क्यों नहीं दी गई, होनी चाहिए थी, क्योंकि यहाँ पर जो चिपसेट है वो भी कैपेबल है और डिवाइस भी कैपेबल है, लेकिन नहीं दी गई। इन्फिनिक्स को चाहिए कि भाई यहाँ पर वाइड वन एल वन की सपोर्ट देनी चाहिए। डिवाइस की परफॉर्मेंस और गेमिंग परफॉर्मेंस की बात कर लीजिए, जो कि इस डिवाइस का मेन हाईलाइटिंग पॉइंट है, एमोलेड डिस्प्ले के बाद की बात कर रहा हूँ। अब बेसिकली इस डिवाइस में हीलियो जी एटी एट एक अच्छा चिपसेट है, तीस हज़ार के नीचे वाले प्राइस टैग में एक अच्छी परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलती है इस चिपसेट से। अराउंड ढाई लाख के आसपास इसका एंटूटू स्कोर निकल गया था, जो कि काफ़ी अच्छा है इस प्राइस टैग में। और यहाँ पर इसको डिवाइस को जितना मैंने यूज़ किया परफॉर्मेंस के मामले में मुझे कोई इशू देखने को नहीं मिला। ऐप्स ऑन टाइम यहाँ पर ओपन हो रही थी और यहाँ पर कोई लैग वगैरह परफॉर्मेंस में कोई मुझे देखने को नहीं मिल रहा। C P U throttle टेस्ट भी इस डिवाइस का मैंने किया है। यहाँ पर स्टेबल चिपसेट था, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मुझे देखने को मिली है। गेमिंग परफॉर्मेंस की बात कर लीजिए तो इस डिवाइस पर मैंने पबजी खेली है। अच्छी बात यह है कि अगर आप जैरो प्लेयर है तो इस डिवाइस में आपको एक हार्डवेयर बेस्ड जायरोस्कोप देखने को मिलती है और काफ़ी अच्छी गेम प्ले हो रही थी। मैक्सिमम आप 40 एफपीएस तक गेम प्ले कर सकते हैं। अगर आप वो भी एक डेडिकेटेड गेमिंग रिव्यू भी देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर वो भी अवेलेबल है, वो भी आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। लेकिन हाँ, आपको शॉर्ट में बताऊं कि गेमिंग के लिए ये डिवाइस कैसी है तो डेफिनेटली एक अच्छा ऑप्शन है आप लोगों के लिए। तीस हज़ार से नीचे अगर आप मेरे से पूछेंगे कोई गेमिंग के लिए तो डेफिनेटली मैं आपको Infinix Note 11 ज़रूर रेकमेंड करने वाला हूँ फॉर गेमिंग, क्योंकि यहाँ पर मैंने जितनी देर गेमिंग की है मुझे कोई इशू देखने को नहीं मिला। अच्छे तरीके से यहाँ पर गेमिंग और परफॉर्मेंस के मामले में एक अच्छा मोबाइल फोन निकल के आ रहा था। डिवाइस के कैमरा डिपार्टमेंट की बात कर लिए तो बैक साइड पर पचास मेगा पिक्सल का सेंसर है, सोलह मेगा पिक्सल का सेल्फी शूटर है। अगर आप इसकी डिटेल में ज़्यादा डिटेल में घुसना चाहते हैं ना कैमरा की तो एक डेडिकेटेड कैमरा रिव्यू भी मैंने इसका किया हुआ है, वो भी आप जाकर चेकआउट कर लीजिएगा। लेकिन अभी बात करते हैं एक्चुअल में कि इसकी फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी कैसी मुझे देखने को मिली है, आपको क्विकली तरीके से बताता हूँ। First of all back camera की फोटोग्राफी की बात कर लिए तो कलर अच्छे मुझे देखने को मिले हैं। आउटडोर की बात कर रहा हूँ, अच्छी लाइट कंडीशन की कलर अच्छे देखने को मिले हैं, डिटेल एवरेज है और डायनामिक रेंज मोस्टली 10 में से 9 केसेस में डायनामिक रेंज अच्छी निकल के आई है। फ्रंट सेल्फी की बात कर लिए तो सेम यहाँ पर सीन है, लेकिन एक चीज़ का फर्क है वो बताता हूँ क्या। कलर अच्छे देखने को मिले हैं, डिटेल कम है, लेकिन डायनामिक रेंज मोस्टली केसेस में डिस्टर्ब मुझे देखने को मिली है। इसकी वीडियोग्राफी की तो बिल्कुल एवरेज ही है, बहुत अच्छी भी नहीं है, बहुत बुरी भी नहीं है, आपका एवरेज गुजारा कर जाएगी, लेकिन आप बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते इस डिवाइस की वीडियोग्राफी से। थोड़े से ना कलर अजीब कर देती है चेहरे के, मैं आपको साथ सैंपल शॉट भी आपको दिखा रहा हूँ। डायनामिक रेंज की बात करें तो डायनामिक रेंज कंट्रोल कर रही है, लेकिन चेहरे के कलर को थोड़ा सा अजीब कर रही है। इन्फिनिक्स को चाहिए कि भाई वीडियोग्राफी में ना ये चेहरे के जो कलर अजीब होते हैं ना इस पर काम करे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वीडियोग्राफी में। चाहे जितनी अच्छी डिटेल निकल के आए, चाहे जितनी अच्छी डायनामिक रेंज हो, अगर ये अपने चेहरे के कलर अजीब आएंगे ना तो पूरी वीडियोग्राफी भी एवरेज में चली जाती है, अच्छी से एवरेज चली जाती है। कैमरा डिपार्टमेंट में मुझे जो सबसे ज़्यादा चीज़ अच्छी लगी है ना वो है इस डिवाइस का night mode. Yes, night mode आप पूछेंगे कि भाई नाइट मोड क्यों अच्छा लगा है। आप एक पिक्चर नाइट कंडीशन में ए से लेंगे और एक पिक्चर आप लेंगे नाइट मोड से, तो ज़मीन आसमान का फ़र्क होगा। आ, पहले क्या होता था कि आप नाइट मोड से कोई पिक्चर लेते थे और एआई कैमरा से जो पिक्चर लेते थे उसमें आपको कोई फ़र्क देखने को नहीं था मिलता, लेकिन Note 11 में जो एआई से आप पिक्चर लेंगे और जो नाइट मोड से लेंगे उसमें डिटेल में और यहाँ पर पोस्ट प्रोसेसिंग में बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क आपको देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल बात करूं तो इस डिवाइस का कैमरा मुझे एवरेज लगा है, बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं है, बहुत ज़्यादा बुरा भी नहीं है। डिवाइस के बैटरी और चार्जिंग डिपार्टमेंट की बात करें ना तो एक चीज़ मुझे इस डिवाइस में अच्छी देखने को मिली है, वो आपको बताता हूँ कैसे। इस डिवाइस में बेसिकली 33 वाट की फास्ट चार्जिंग है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है। हमने देखा था कि Infinix Note 10 Pro में सेम ये कॉम्बिनेशन था, लेकिन वो बाई डिवाइस ले रही थी अराउंड दो से ढाई घंटे हंड्रेड परसेंट चार्ज होने में। लेकिन Infinix Note 11 की बात कर लिए तो ये डिवाइस लेती है अराउंड 92 मिनट्स, लाइक डेढ़ घंटे के आसपास लेती है और डेढ़ घंटे में हंड्रेड परसेंट चार्ज करती है। कंपैरेटिवली जो नोट 10 प्रो था उसे काफ़ी अच्छा। इस डिवाइस की कॉल रिकॉर्डिंग की तो इस डिवाइस में एक खुफिया कॉल रिकॉर्डर अवेलेबल है। यस, आप कॉल रिकॉर्ड करेंगे और नेक्स्ट पर्सन को पता भी नहीं लगेगा। बहुत कम ऐसी डिवाइसेस होती हैं जिनमें खुफिया कॉल रिकॉर्डर हमें देखने को मिलता है, तो एक अच्छी बात है। और डिवाइस की सिम सिचुएशन की बात कर लिए तो डुअल सिम और साथ में एसडी कार्ड स्लॉट अवेलेबल है। नो गाइस, अभी बात कर लेते हैं इस डिवाइस के प्राइस के ऊपर मेरा क्या ओपिनियन है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये डिवाइस दो वेरिएंट में आती है, चार एक सौ अट्ठाईस, छः एक सौ अट्ठाईस। ऑफलाइन प्राइस बात कर लिए तो ऑफलाइन मार्केट में चार एक सौ अट्ठाईस वाले की प्राइस है इकतीस हज़ार और छः एक सौ अट्ठाईस वाले की प्राइस है चौंतीस हज़ार। डिस्काउंट के बाद चार जी बी वाला वेरिएंट आपको इजीली देखने को मिल जाएगा कहीं ना कहीं अट्ठाईस हज़ार का और तीस हज़ार का छः जी बी वाला वेरिएंट आपको देखने को मिल जाएगा। इस प्राइस टैग में मैं आपको कहूँगा कि चार जी बी वाला वेरिएंट ज़्यादा आपको वैल्यू फॉर मनी वाला फैक्टर प्रोवाइड करेगा और इस प्राइस टैग में एक एमोलेड डिस्प्ले जी एटी एट वगैरह एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन निकल गया था। तो डेफिनेटली मैं कहूँगा कि अगर आपके पास तीस हज़ार का बजट है, आपको एक डिवाइस एमोलेड चाहिए तो डेफिनेटली आप इस डिवाइस को कंसिडर कर सकते हैं। बाकी इस डिवाइस का कैमरा कैसा है, डिस्प्ले कैसी है, सारी चीज़ें मैंने आपको इस रिव्यू में प्रोवाइड कर दी हैं। और साथ ही बात कर लेते हैं जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि इस डिवाइस में एक गिव भी होने वाला है इन्फिनिक्स आई रॉकर का, तो इसमें पार्टिसिपेट करना बहुत ज़्यादा ईजी है। आप सिंपली कोई भी कमेंट यहाँ पर कर सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि भाई इस डिवाइस के बारे में अच्छा कमेंट ही करना है, आपके जो भी ओपिनियन है आप कमेंट कर सकते हैं और बस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा जो कि आप वैसे ही करते हैं। और मैं एज सुन एज पॉसिबल आके पुराने गिवे जितने भी रहते हैं और ये गिवे भी निकाल दूंगा। बाकी will see you next video. अल्लाह हाफिज़।